ऐलो आप एकी तरीके का पनीर खाखा के बोर हो गए है तो आई एक बहुत भी डिफरेंट स्टाइल की पनीर की सबजी की रेसिपी यह सबजी विवर्स बहुत ही डिफरेंट है और आपने इस तरह की सबजी पहले कभी नहीं खाई होगी तो यह जो हम सबजी बनाएंगे इसकी ग्रेवी हम बनाएंगे पफ कॉन से जहां पफकॉन से सब्जी बनाएंगे और बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी है आप ज़रूर ट्राइ कीजेगा विवर्फ और रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबा के सब्सक्र बनाएंगे हमारा जो चीजी सॉस होगा और जो ग्रेवी होगी सब्जी की यह बहुत ही डिफरेंट लगीगी आपको खाने में आप ज़रूर एक बार ट्राय ज़रूर कीजेगा तो यह मैंने ले लिया है आईए स्टार्ट करते है रेसिपी बनाना और अगर आपको मेरी र इसे बॉल होना शुरू हो गया है इसके प्यास एसा बड़े बड़े चंगस में काटके डाल दूंगी और इसके साथ मैं इसके लिबावकर बिद्धा ले लिया है और आछे से साफ कर लिया है इसको वह बी इसमें डाल देंगे तो देखिए दुश्ण आखिए बढ़े से पैसे लिए वाउडर देनाना अच्छा सा महीनदल बना लेना है, हमको भी वारीक पाॉडर बनाना है ने प्राव्वर्य के वाउडरी है यह कि अच्छा चीजी स्ट्सथी बनने वाली terug और एक पाउडर बन गया है यह बहुत इस बाहरीक एसे बहुत इनौट criteria मैं कुछ बिल्कुल ही नया बना के एक बार देखती हूं तो यह मैंने ट्राय किया और यह बहुत ही अच्छी बनी रेसिपी तो इसलिए मैं आपको दिखा रही हूं तो इसको मैं कटोरी में निकाल लेती हूं आजकल की यंग जनरेशन को कुछ डिफरेंट पसंद है तो यह मैंने बहुत ही डिफरेंट ट्रेस्पी बनाने की कोशिश की है तो देखिए विवर्स यहां पे मेरे प्याज और जो टमाटर था वो अच्छे से बॉइल हो गया है पांच मिने ठाई पे इसका पानी मैंने निक चीकिन भी डाल सकते हैं आप चाहे तो इसके अंदर कोफटे भी बना के डाल सकते हैं तो यहां मैंने तीन पीस बड़े पीस मैंने डाल दी है इसमें टमाटर और प्याज में और इसको हम अच्छे से पीस के इसकी बिल्कुल स्मूध पेस्ट बना लेंगे तो रेकिवर्स क्योंद के बारीक पेस्ट बन जानी चाहिए क्योंकि हमारी ग्रेवी बिल्कुली समूध होगी तो यह बहुत यह बेस देगी तो इसको हभी हम साइड में ढपके रग देते हैं और आज एक ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं और इसको यहां पर मैंने एक सॉस पैन जाले का पैकेक पड़ा था आप चाहे तो इसमें इटालियन फ्लेगर वाला मसाला भी डाल सकते हैं इसमें कुछ खास नहीं है इसके अंदर चिली फ्लेक्स हैं लाल मिच्ची का पाउडर है और थोड़ी सी लसुन है सूखी वी और इसके अलावा अंदर और अरेगेनो है तो हमने पाफ्कॉर्नस को पीस के पाउडर बना के रखाता हूँ वह डाल देगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें으면 मीक्सचर बनालेता है आप इस एस स्टेश पैज जल्डी-जल्डी मिक्स कीजिए ताकि इसमें लम्स ना पड़े हिज़ी आपगी थोड़ी सी भियर ग तो देखी मैंने गुटलिया भी गुला ली है और यह बल्कुल स्मूध होता जा रहा है और इसके बाद इसके अंदर हो जो हमने मसाला पीस के रखा था प्याज टमाटर वाला वो डाल देंगे प्याज टमाटर और पनीर जो हमने पीस के पेस्ट बना के रखी थी यह तो देखी कितना स्मूध साई बैटर बन गया है अब इसके अंदर हम साधनु सा नमक डाल देंगे याद रखिए पफकॉंस में भी नमक है तो थोड़ा सावदानी से डालिए इसके अंदर नमक और पनीर भी डाल देते हैं तो इसको मिक्स कर लेंगे हम व्यूवर्स तो य चीजी है और लिज पुमारी सबस्देटben हो गई है और यह बहुत ही डिलिश्यस सब्दी बनी है आप प्लार देका है कितना अच्छा कलर आया है और यह जो gravy है यह cheesy flavor वाली gravy है बच्चों को और young generation के बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है और बहुत ही different style की आप जरूर ट्राइ कीजेगा इसको एक बार से आप मुझे comment करके जरूर बताएगा कि आपको कैसी लगी मेरे घर में सबको अच्छी लगी थी बहुत ही different taste है और इसको मैं gas switch कर लेती हूँ off और उसके बाद मैं इसको serve कर लेती हूँ आप इसको नान के साथ खाई यह बहुत ही tasty लगती है वैसे तो आप इसको चावल के साथ पूरी के साथ पराठे के साथ किसी के साथ या simple फुलके के साथ भी खा सकते हैं लेकिन इसको नान के साथ ख कर दिया है आई होप आपको एची लगी होगी अगर मेरी एची लगी है तो लाइक बटन जरूर से जरूर क्लिक कीजिएगा जाल ज्यादा इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बैल आ झाल जा जः जरूर आपकी